Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा छोटी बुनाई का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। इस डिज़ाइन को आप जेंट्स sweater, बच्चों के sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap, high neck किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको चार के मल्टीपल फंदे लेने होंगे, इसमें कोई भी फंदा एक्स्ट्रा नहीं लेना है। चार के मल्टीपल देखिए, आप इसमें चार फंदे गिन लीजिए, फिर से चार, फिर से चार, फिर से चार, इस तरह से बार बार चार चार ही फंदे गिनते जाइए। इसमें कोई भी फंदा एक्स्ट्रा नहीं होना चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है, दो सिलाइयों का डिज़ाइन है और चार सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं बीस फंदे, चार के मल्टीपल लिए हैं, इसमें कोई भी फंदा एक्स्ट्रा नहीं लिया है। यहाँ पर मैंने फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टी बनाई हुई है। यहाँ से डिजाइन की पहली सिलाई है। अगर किसी भी प्रोजेक्ट पर आपको बॉर्डर के बाद फंदे बढ़ाने हो तो आप इस तरह से कोई भी बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर के बाद फंदे उल्टी साइड से बढ़ाकर सीधी साइड से डिजाइन को शुरू कर सकती हैं। लेकिन जब हम इस तरह से कैप वगैरह बनाते हैं तो कैप में हम बॉर्डर के बाद बिना फंदे बढ़ाए ही इस डिजाइन को शुरू करते हैं। तो डिजाइन की यहाँ से पहली सिलाई है और सीधी साइड। तो ध्यान दीजिएगा कि पहली सिलाई कैसे बनेगी। पहला फंदा इसका एस्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। अब धागे को पीछे करेंगे, दो फंदे सीधे, एक और ये दो। अब धागा हमारा पीछे ही रहे, ये देखिए एक और ये दो। इन दो फंदे के आगे से देखिए हम यहाँ पर किसी फंदे में सिलाई नहीं डालेंगे, दोनों फंदे के आगे से इस सिलाई के नीचे ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा यहाँ पर हम एक्स्ट्रा बना लेंगे। अब इस पर यहाँ पर अंगूठा रख लेंगे और इन दोनों फंदों को सीधा बनाएँगे। देखिए एक और ये दो। अब ये जो हमने एक्स्ट्रा फंदा बनाया, इस फंदे को इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो हमने जो फंदा बढ़ाया वो इनके ऊपर से पलट दिया तो वापस ही हमारे दो फंदे हो गए। स्टिच के बाद ये हमने चार फंदे का डिजाइन बनाया है। अब इसी डिजाइन को हम बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए दो फंदे सीधे, एक और ये दो, एक और ये दो, इन दो फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा ऐसे हम एक्स्ट्रा बना लेंगे। यहाँ पर अंगूठा रखेंगे, इन दोनों फंदों को ऐसे हम सीधा बना देंगे। अब ये जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया, इसको सिलाई पर लेंगे और इन दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो ये हमने दोबारा से चार फंदे का डिजाइन बनाया, फिर से इसी को रिपीट करेंगे। दो फंदे सीधे, एक और ये दो, एक और ये दो, इन दो फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा एक्स्ट्रा बुन लेंगे। यहाँ पर अंगूठा रखेंगे, इन दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। देखिए एक और ये दो। अब ये जो हमने एक्स्ट्रा बनाया इसे इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे। फिर से हमने यही चार फंदे का डिजाइन बनाना है। दो फंदे सीधे, एक और ये दो, इन दो फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा हम एक्स्ट्रा बना लेंगे, ऐसे अंगूठा रखेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, एक और ये दो। अब ये जो एक्स्ट्रा फंदा है इसको लेंगे, इन दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। जितने भी फंदे हों यही चार चार फंदे का डिजाइन बार बार बनाते जाइए। लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे सीधे बनाइए, एक और ये दो, और स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। ये डिजाइन सीधी और उल्टी दोनों ही साइड से बनता है। तो दूसरी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब ये जो दो फंदे सीधे हैं इसमें से एक फंदे को तो हम ऐसे उल्टा बना लेंगे। अब ये जो हमारे गांठ वाले दो फंदे हैं इन्हें हमें ट्विस्ट करना है। ये वाला फंदा इन दोनों के बीच में आएगा, तो इस फंदे को छोड़ देंगे और ये जो गांठ वाले दो फंदे हैं इसमें से एक फंदे में आगे से हम ऐसे सिलाई डाल लेंगे। इस फंदे को उतारेंगे और पीछे से यहाँ इन दोनों के बीच में लेंगे। अब ये जो गांठ वाला फंदा है इसको आगे से लाकर इस फंदे के आगे डाल देंगे और एक और ये दो फंदे उल्टे। अब देखिए ये गांठ वाला फंदा है, ये नॉर्मल है, ये वाला फंदा इन दोनों के बीच में बनाना है। तो पीछे से ही इस फंदे को हम पहले उल्टा बना देंगे, फिर ये वाला जो फंदा है इसे लेंगे और इसे भी उल्टा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। तो ये देखिए ये चारों फंदे हमने ट्विस्ट करके बना दिए हैं। अब ये पहले वाले दो फंदे छोड़कर ये जो हमने चार फंदे का डिजाइन बनाया इसी को अब बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए इधर से इस फंदे को छोड़ देंगे, ये दो फंदे गांठ वाले हैं, तो आगे से इस एक फंदे को हम ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे और बैक साइड से बीच में ले लेंगे, इसको हम इसके आगे करेंगे। दो फंदे ये उल्टे, एक और ये दो। अब इस फंदे को छोड़ के इस वाले फंदे को हमें पहले बनाना है। तो देखिए पीछे से ही इस फंदे को ऐसे लेंगे, इसको पहले उल्टा बुनेंगे, अब इस फंदे में सिलाई डाल लेंगे और इसे भी उल्टा बनाएँगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। इसी डिजाइन को फिर से रिपीट करेंगे। इस फंदे को छोड़ देंगे, ये वाले जो जोड़े में फंदे हैं इसमें से आगे की साइड से एक फंदे में सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे और पीछे से लेकर बीच में डाल देंगे। अब ये आगे से जो फंदा लिया इसको यहाँ करेंगे और दो फंदे उल्टे, एक और ये दो। अब इस फंदे को छोड़कर इसे हमें पहले बुनना है, तो इसको हम ऐसे पहले उल्टा बनाएंगे, फिर इस फंदे को उल्टा बुनेंगे और दोनों को उतार देंगे। अब ये वाले फंदे फिर से ट्विस्ट करने हैं, ये जोड़े वाले हैं, इसे छोड़ देंगे। इस फंदे को हम जो हमारा जोड़े में है, गांठ वाले फंदे हैं, उसमें से लेंगे, इसे उतारेंगे और पीछे की साइड से इसको हम बीच में लेकर जाएंगे दोनों फंदे के, इसे लाएंगे और आगे कर देंगे, एक और ये दो। अब इस फंदे को छोड़ना है और इसको पहले बुनना है क्योंकि ये हमें यहाँ बीच में लाना है, तो इसको हम पहले उल्टा बुन देंगे, फिर इस फंदे को उल्टा बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। लास्ट में आपके दो ही फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा बना दीजिए। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। अब हमें वैसे तो इन्हीं दो सिलाइयों को रिपीट करना है, लेकिन यहाँ पर डिजाइन की जगह चेंज हो जाएगी, तो ध्यान से देखिएगा कि तीसरी सिलाई को कैसे बनाएंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागे को पीछे करेंगे। ये देखिए एक फंदा तो हमारा ये वाला और एक ये वाला, इन दोनों फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डाल लेंगे, दो फंदे के आगे से एक फंदा एक्स्ट्रा बुन लेंगे, इस पर अंगूठा रखेंगे। इन दोनों फंदों को अब हम सीधा बनाएंगे, एक और ये दो। अब ये जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया इन दो के ऊपर से हम ऐसे पलट देंगे। अब देखिए ये वाले दो फंदे जो इसके बीच में आए इनको हम सीधा बुनेंगे, एक और ये दो। स्टिच के बाद ये जो हमने चार फंदे का डिजाइन बनाया, अब इसी को बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए एक फंदा ये इधर से लंबा आपको दिखेगा, एक इधर से। इन दोनों फंदे के आगे से हमें किसी फंदे में सिलाई नहीं डालनी है, दोनों फंदे के आगे से सिलाई के नीचे सिलाई डालेंगे और एक फंदा ऐसे हम एक्स्ट्रा बुन देंगे। इसे थोड़ा सा लंबा रखेंगे और दो फंदों को हम ऐसे सीधा बना देंगे।
अब ये जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया, इसे इसके ऊपर से लेंगे और दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो देखिए यहाँ पर भी ये गांठ वाले जोड़े में दो फंदे बन गए। अब देखिए ये जो हमने ट्विस्ट किए थे, इसके बीच वाले जो दो फंदे हैं, इनको हम सीधा बनाएँगे, एक और ये दो। अब फिर से हमें इसी डिजाइन को रिपीट करना है, एक और ये दो, ये दोनों फंदे आपको एक साथ ऐसे मिलेंगे। इनके आगे से सिलाई डाल लेंगे, एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएँगे, इस पर अंगूठा रख लेंगे, फिर इन दोनों फंदों को भी हम सीधा बना देंगे। ये जो एक्स्ट्रा बनाया इसे इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे। तो जो फंदा हम बढ़ाते हैं वही हमारा कम हो जाता है। फिर दो फंदे सीधे, एक और ये दो, फिर से डिजाइन बनाएंगे। इन दोनों फंदे के आगे से हम ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा हम यहाँ से एक्स्ट्रा बुन लेंगे, इस फंदे पर उंगली रखेंगे, इन दोनों फंदों को अब हम सीधा बनाएंगे। अब ये जो एक्स्ट्रा बनाया इसे लेंगे और इन दो के ऊपर से ऐसे पलट देंगे। फिर दो फंदे सीधे, एक और ये दो, लास्ट में आपके तीन फंदे बचेंगे। इन दो के आगे से ऐसे सिलाई डाल लेंगे, एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएंगे, फिर इन दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे। अब ये जो एक्स्ट्रा बनाया इसे इसके ऊपर से ऐसे पलट देंगे। लास्ट का फंदा हमारा एस्टिच है, इसे सीधा बनाइए या उल्टा, मैं हमेशा उल्टा बुन कर लेती हूँ। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई, चौथी सिलाई उल्टी साइड पर। यहाँ पर हमें फिर से फंदे ट्विस्ट करने हैं। तो देखिए पहला फंदा हमारा एस्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। यहाँ पर ये जो हमारा पेयर में है, इस पेयर में गांठ वाले फंदे होते हैं, इसके पहले फंदे को हम इस तरह से उल्टा बुनेंगे। अब इधर ये जो दो फंदे हमारे नॉर्मल हैं, इसका एक फंदा इन दो के बीच में जाएगा। तो देखिए इसको छोड़ के पीछे से इस फंदे को लेंगे, इसे हम ऐसे उल्टा बुन देंगे। अब देखिएगा इस फंदे को लेंगे और इसे भी उल्टा ही बुन देंगे, दोनों को एक साथ उतार देंगे। अब देखिए ये नॉर्मल फंदा है, ये गांठ वाले फंदे हैं जो हमारे जुड़े हुए हैं। तो आगे से इस फंदे में सिलाई डालेंगे, इसे उतारेंगे और पीछे से यहाँ लाएंगे। ये जो गांठ वाला है इसे आगे से लाकर आगे कर देंगे। अब एक और ये दो फंदे उल्टे, अब इस फंदे को छोड़ देंगे, इस फंदे को हम पहले बनाएंगे। तो पीछे से इसे हम ऐसे लेंगे, फिर इस फंदे को लेंगे और दोनों को एक साथ बना देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करना है, इस फंदे को हम छोड़ देंगे, इस फंदे को आगे से सिलाई पर लेंगे, देखिए ऐसे। अब इसे उतारेंगे और ये जो गांठ वाले फंदे हैं इनके बीच में लेकर आएंगे इस तरीके से।
और फिर ये जो फंदा है इसे हम इसके आगे करेंगे और दोनों फंदों को उल्टा बुन देंगे। अब फिर देखिए इस फंदे को छोड़कर इस नेक्स्ट वाले फंदे को हम पहले बुनेंगे, इसे ऐसे बाद में बनाएंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे। इस फंदे को छोड़कर जो गांठ वाले फंदे हैं उसमें से एक फंदे को लेंगे, इसे उतारेंगे और पीछे वाली सिलाई पर डाल देंगे। अब इसे आगे से लाकर यहाँ करेंगे और फिर दोनों फंदों को हम उल्टा बनाएंगे। अब ये गांठ वाला फंदा छोड़ के अगला जो नॉर्मल फंदा है इसे पहले बनाएंगे, फिर इसको बुनेंगे और दोनों को एक साथ उतार देंगे। तो ऐसे में फंदे ट्विस्ट हो जाते हैं। अब देखिए ये नॉर्मल फंदा इसे छोड़ देंगे, ये जो गांठ वाला है आगे से इस फंदे को लेंगे, इस फंदे को उतार कर यहाँ ले आएंगे और इसको आगे करेंगे। अब इन दोनों फंदों को हम उल्टा बना देंगे। लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, इन्हें ऐसे ही उल्टा बना लीजिए। तो चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब हमें इन्हीं चार चार सिलाइयों को ही बार बार रिपीट करते जाना है। जब इन चार सिलाइयों को हम बार बार रिपीट करेंगे तो इस तरह से आपका बहुत ही प्यारा सा डिजाइन बनता चला जाएगा। तो चलिए एक बार नेक्स्ट बार की आपको मैं स्टार्टिंग बता देती हूँ कि आपको सिर्फ स्टार्टिंग कैसे करनी है। तो ये देखिएगा, वैसे तो आप वीडियो को शुरू से करके भी देख सकती हैं। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे कीजिए, दो फंदे ये सीधे बनाइए। देखिए बिल्कुल पहली सिलाई जैसे यहाँ से बुनी वैसे आ गई है। दो सीधे बुनने के बाद यहाँ पर देखिए एक फंदा इधर से और एक इधर से, ये जोड़ा सा दिखेगा। इन दोनों के आगे से सिलाई डालिए और एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बना दीजिए। अब इन दोनों फंदों को हम सीधा बनाएंगे और ये वाला जो फंदा है इसके ऊपर से ऐसे पलट दीजिए। तो देखिए एस स्टिच के बाद ये चार फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करना है। जब उल्टी साइड से बुनेंगे तो इस पेयर के बीच में एक फंदा इधर से और एक इधर से ट्विस्ट होकर आ जाएगा। तो आप बार बार इन्हीं चार चार सिलाइयों को बार बार रिपीट कीजिए, तो इस तरह से बहुत ही सुंदर सा आपका डिजाइन बनता चला जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिजाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.